प्लाटफॉर्म पर हम लोग जेनरल इंजिर्णिंग जो पेपर है जे से सी जेए का उसका वीडियो जो है उसमें कंटिनिवेशन में आज का जो टॉपिक रहने वाला है दाट इज नोडल एनालिसिस दाट इज नोडल एनालिसिस ठीक है आज हम लोग इस टॉपिक को कवर कर लेंगे नोडल एनालिसिस क्या है देखिए एक्जाम पॉइंट ओफ यू सो अगर देखिएगा तो आप किसी भी एक मैथ़ड से किसी क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे कभी आपको नोडल काफी आसानी से सॉल्व हो जाया कि कुछ क्वेश्चन को आपको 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 आना चाहिए बेसिक से ठीक है इस पर काफी अच्छे-च्छे सवाल आपको देखने को मिल जाएंगे तो आज तो आज तो हम लोग इस ये कहता क्या है ठीक है वो करेंगे उसमें nodal analysis को कैसे हम लोग tackle करते हैं इस चीज़ को हम लोग देखेंगे ठीक है चलिए तो nodal analysis को अगर देखें बुक में आपको काफी बहुत सारा statement देखने को मिल जाएगा इना simple ले मैं language में अगर simple सी बात करें तो this is this is an extension of KCL ठीक है पस KCL का extension है यह क्या है कि हम आपको पहले ही बताए थे KCL में आपको बहुत tough questions नहीं पूछे जाएंगे थोड़ा सा अगर question के level को twist करना है थोड़ा सा उसको level को बढ़ाना है तो वो nodal में shift हो जाएगा नोडल से पूछ लेगा आपको सवाल को ठीक है तो अस यह KCL जो है वो nodal का क्या है extension होता है ठीक है देखते हैं इसमें nodal analysis अगर आपको लगाना है ठीक है तो इसमें आपको ऐसे node को देखना रहता है जो की junction हो अगर जिन students का node junction या mace loop यह सब concept गरबढ है तो kindly वो previous video उसको देख ले जाकर जहां पर कि हम अच्छे से समझाए हुए है ठीक है तो यह जो है it applies on such node such nodes which are junction ठीक है आपको आपको बुक में बहुत लिखाओ मिलेगा हम लोग इसको simple तरीके से बिल्कुल जितना simple हो सकता है क्योंकि हमको यह subjective का paper नहीं देना है कुछ लोग कि इस पर objection उठा सकते है जो बिद्वान लोग होंगे उनके साथ हमको पढ़ना भी नहीं है इतना पर आपका सारा question solve हो जाएगा ठीक है सारा और सही solve होगा कोई गलत नहीं होगा ठीक है क्योंकि हो subjective नहीं solve करना objective solve करना है तो ऐसे node जो junction होंगे उन्हीं पर आप node analysis चुप चाप से लगा देना जिस तरीके से बता रहे हैं उस तरीके से step by step करके लगा देना आपका हर question बनेगा बिलकुल सही कोई गलत नहीं होगा ठीक है जैसे question example के तोर पे लेते हैं ठीक है यही circuit जो है हम देखो circuit अभी नहीं बदल रहे हैं इसलिए नहीं बदल रहे हैं ताकि आपको अंतर समझ में आए अगर हम circuit बदल देंगे हर बार ठीक है वह सकता है value जो हमको याद न रहे लेकिन circuit का जो आप देख रहे होगे circuit diagram वो नहीं change कर रहे है हम एक जैसा ही लेके चल रहे हैं फिलाल ठीक है आप बदल दोगे तो कुछ पहले एक basic पर समझ लो फिर आपको अपने स्वन में आ जाएगा shift करोगे तो ठीक है यह माल लेते हैं कोई 2 ohm है हमें statement नहीं लिखे कोई जरूरत नहीं है उसका इससे कोई statement के regarding आपसे सवाल कभी किसी exam में नहीं पूछेगा ठीक है यह 2 ohm है यह 3 ohm है यह 4 ohm है ठीक है एसा माल लेते हैं यह 5 volt है और यह 6 volt है ऐसा कुछ माल लिए ठीक है और आपसे यह बोल दिया कि भाई बताओ इन सभी resistances पर current की value कितनी है आपसे exam में कोई एक single resistors भी पूछ सकता है सरण assistance भी पूछ सकता है ठीक है चलिए अब हमको इसको nodal से solve अगर करना है तो क्या करेंगे nodal में nodal में basically आप उन nodes को focus कीजिए जो junction है तो junction किसको बोलते है the meeting point of at least three elements तीन element जहां मिलेगा उसी बिंदू को नोड बोलेंगे ठीक है element जहां मिलेगा उसको आप junction बोलिएगा क्या ये junction होगा क्या नहीं यहां दो ही element मिलना ये junction नहीं पूंकि यहां पर यह तीन element मिल रहा है एक junction मेरा यहां भी होगा ठीक है इस junction का आप कुछ भी नाम दे सकते हो A, B, C, D, Alpha, Beta, Gamma, 1, 2, 3 कुछ भी ठीक है आप इस junction का कुछ नाम दे दिए माल लिजिए A नाम दे दिए ठीक है और जैसे इसका नाम दिए इसका potential भी आप लिख दीजिए अपने से V, A हम लिख दिए इस junction का आप नाम दिए A ठीक है और आप इसको इसका potential केतना माल लिए V, A माल लिए अब ये वाला junction देखिए देखिए जो junction है जब कोई junction किसी battery के negative terminal से connect हो जाता है इस battery के negative terminal से connect हो गया तो आप इस junction को काफी आसानी से ground कर सकते हैं और जब आप इसको ground कीजिएगा तो इससे आपको कुछ benefit होगा पहला benefit क्या होगा ठीक है कि इसका potential आपको 0 मिल जाएगा ठीक है माल लिए तहीं इस junction का नाम B होगा तो V, B का value केतना आ जाएगा 0 इस junction का नाम हम B रखें तो इसका potential भी भी चूकि ये battery के negative से connected था इसलिए इसको ground किये और इसका value कितना आ गया ground potential 0 हो गया ठीक है एक बार इतना काम हो गया उसके बाद आसानी से ये solve हो जाना है आप इसमें देखिए दो-दो source दे रख था है हम पहले ही बोले घबराना नहीं है दो source हो, तीन source हो, दस source हो, हजारो source हो उससे अपने को क्या लेना देना किसी एक source जो हमको पसंद आ जाए दोनों में से उसी से current निकालेंगे और पूरे circuit में दोडा देंगे ठीक है तो इससे हम लोग एक current I1 निकाल लिए ठीक है देखिए इसमें बहुत सारे टेक्निक्स हो सकते है कई बार आसानी पड़ता है कि दो-दो circuits, दोनों source से आप current निकाल लीजे वो भी आसानी पड़ता है लेकिन बिगनिंग में, शुरुवाती में जो civil और mechanical वाले खास्तोर से बच्चे है वो क्या करेंगे पहले किसी एक source से current निकालेंगे ठीक है, अब थोड़ा सा इसको ध्यान देना है ये current यहाँ चलेगा node A पर आएगा, इसको दो रास्ता दिख जाएगा एक रास्ता को वो बोलेगा कि सर इधर I2 है अब देखो अब तुमको बताय हुए है कि unknown नहीं बढ़ाना तो उस logic के हिसाब से तुम इधर लिखोगे I1-I2 बट वेट वेट, ये nodal analysis है इसमें unknown बढ़ाने से ही तुमको फैदा हो जाएगा, क्योंकि confusion नहीं होगा ऐसा नहीं ऐसे लिखेंगे तो असान इस लिख सकते हैं, लेकिन confusion हो जाएगा तुम लोग काट दोगे, ठीक है तो confusion नहीं होगा confusion से बचने के लिए यहां पर unknown बढ़ा लेते हैं, क्योंकि current का तो current के term में हमारा आने वाला नहीं है extension of KCL, भी समझाएंगे उस चीज को, हम एक I3 ले लिए, ठीक है ऐसा करने से हमारा काम बहुत असान हो जाएगा इसमें यहां पर कुछ sign वगर allot करने की जरूरत नहीं है, बीना sign allot किये, बीना sign assign किये ही तुमारा काम हो जाएगा तुमको करना क्या है, KCL लिखना है, किस पर KCL at node A पर, क्योंकि यह ground नहीं है यह तो ground नहीं है, इस पर लिखेंगे node A पर तुम KCL लिखोगे, अब node A पर incoming current कौन सा है, तो यह I1 आ रहा है, और node A से यह दोनो current जा रहा है, I2, I3 तो तुमारा incoming current हो गया I1 और outgoing current हो गया I2 प्लस I3, ऐसे outgoing current हो गया देखो, अगर हम यह I3 के जगा तुम लिख देता, I1 minus I2 ठीक है, ऐसा तुम अगर कुछ I3 के जगा क्या लिख देता, I1 minus I2 ऐसा लिखता, तो फिर तुम लोग काटपीट शुरू कर देता, हमको काटना नहीं था, बोलों, सर काटे क्यों नहीं ठीक है, हमको काटना नहीं है क्योंकि extension करना है हमको, ठीक है इस kaciel, यहां तक तो kaciel लगा इसको हम लोग हटाते हैं इस form में हम लोग नहीं लिखेंगे, ठीक है यहां तक तो अपना kaciel हो गया, अब extension का बात कहां आया, देखो जब भी तुमको current मिलेगा, तो ohms law हम लोग पढ़े हैं, basic circuit में v is equal to y into r होता है तो any current can be written in the form of v by r voltage difference divided by resistance, इस form में हम लोग किसी current को represent कर सकते बस आपको इस kaciel को इसी form में represent कर देना है काम बन गया, ठीक है i1 जो है, इसको कैसे represent करेंगे, तो देखिए i1 कहां से कहां जा रहा है, 5 volt से इस node A पर जा रहा है, और यहां का potential कितना है, VA है तो current हमेशा higher potential से lower potential की ओर flow होता है, मतलब 5 volt और node A के बिच जो potential difference होगा तो 5 volt और node A के बिच potential difference कैसे लिखेंगे, तो हमारा 5 minus VA भी हो सकता है VA minus 5 भी हो सकता है, समझेंगे हम 5 minus VA लिखे यह सही होगा, या VA minus 5 लिखे यह सही होगा तो इस लड़ाई जाजट में नहीं पढ़के, एक simple सा concept ध्यान में रखेंगे, कि current हमेशा higher potential से lower potential की और flow करता है, अगर यह current 5 volt बैटरी से निकल के इस node A की और जा रहा है, तो इसका potential ज़ादा होगा इसका potential कम होगा इसका मतलब हम लोग 5 minus VA लिखेंगे, तो यह हो गया 5 minus VA voltage लिख दिए, divide by resistance, इस path में resistance कितना मिला, 2 ohm, तो लिख दिए, is equal to I2 देखेंगे, I2 किदर जा रहा है, तो I2 इस node A से 6 volt की और जा रहा है, यह सब दिमाग नहीं लगाएंगे, सब दर 5 था इदर 6 था, तो दर से आना चाहिए अगर वो तुम्हारा माना हुआ direction सही रहेगा, तो current automatically positive आएगा, और नहीं सही रहेगा, तो current negative आएगा, बट तुमको magnitude focus करना है, ठीक है, तो plus minus में क्या रहा है, उससे कोई फर्क ने है, magnitude पूरे दुनिया में सबका एक जैसा आएगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, current A से 6 volt की और जा रहा है, तो इसका मतलब A क्या हो गया, higher potential पे, 6 क्या हो गया, lower potential पे, तो हमारा कितना हो जाएगा, A का potential VA, minus 6 divided by, कितना हो जाएगा, असिस्टेंस इस path का, 3 तो 3 लिख देंगे, फिर plus, I3 का value कैसे लिखेंगे, तो यह node A से इस ground की और जा रहा है, तो node A का potential VA, और ground का potential 0, तो कितना हो जाएगा, VA minus 0 divided by, यहां कर असिस्टेंस कितना है, 4, हो गया, solve, इसको, इस equation को solve कर लेना है, तो देख लो, यहां पर कितना हो जाएगा, अगर हम लोग solve करेंगे तो, यहां LCM ले लो, चार्तिया 12 LCM हो जाएगा, ठीक है, और इस 12 को काट लोगों, यहां 6 बचेगा, 6 को इधर multiply कर देंगे, जो बच्चा नई समझ पा रहा है, copy, pair, लेकर, फटा-फट कर लेगा, अभी हम कर देते हैं, 5 minus VA by 2, competition का एक्जाम लिखने जा रहा है, थोड़ा सा calculation fast करना होगा, ठीक है, ऐसे करते रहेंगे, तो पता चला, चार साल में एक्जाम निकलेगा, ठीक है, तो 5 minus VA by 2, ठीक है, यह कितना हो जाएगा, LCM ले लेंगे, तो यहां हो गया, 12, यह 4 से multiply कर देंगे, तो 4 VA minus 64 के 24, और यह 3 से multiply हो जाएगा, प्लस 3 VA, यह 2 से कर जाएगा, 6, इसको 6 सिदर गुड़ा कर दो, ठीक है, तो यह हो गया, 6 पचे 30 minus 6 VA, और यह 4 VA और 3 VA, 7 VA minus 24, ठीक है, यह minus 6 VA उदर जाएगा, तो plus हो जाएगा, और यह minus 24 दर आएगा, तो plus हो जाएगा, ठीक है, 54, तो VA का वैलू कितना निकल गया, 54 by 13, इतना आगया, ठीक है, साइद नीचे ना दिखे, तो हम यहां लिख दे रहे हैं, VA का वैलू, किदर लिख दे, यहां लिख दे, VA का वैलू कितना आया, solve करने पर, VA का वैलू, तेरा निचे चला जाएगा, तो कितना हो जाएगा, 54 बटा, 13 वोल्ट, इतना, VA का वैलू आ गया, एक बार VA निकल गया, तो सब solve हो जाएगा, A के क्रोस, सॉरी, यह, 2 ओम के क्रोस, current तुमको निकालना है, सारा current निकल जाएगा, ठीक है, 2 ओम के क्रोस, अगर तुमको पूछेगा, current बताईए, तो 2 ओम के क्रोस, कौन current है, I1 है, और I1 का वैलू, तुम क्या लिख्यो, 5 माइनस VA बाई 2, 5 माइनस VA बाई 2, 5 माइनस VA का वैलू, केतना निकाले, 54 बाटा 13, 54 बाटा 13, माइनस 2, solve कर लो इसको, ठीक है, 13 पाचे 65, यहां सा आएगा, 13 पाचे 65, 65 में 54 घटा दो, ठीक है, तो 11 आएगा, 11 बाटा 26 आएगा, इतना एंपियर का current, 2 ओम में flow कर रहा है, ठीक है, 3 ओम में पूछेगा, 3 ओम में तो, I2 current flow कर रहा है, और I2 का भेलू, देखो कितना लिखे हो, VA-6 by 3, VA-6 by 3, VA का भेलू, फिर कितना डाल देना, 54 बाटा 13, solve कर लेना, जो आएगा, एंसर हो जाएगा, ठीक है, अगर तुमसे यहां, 4 ओम के क्रॉस पूछेगा, अचर, VA का भेलू डाल देना, जो आएगा, एंसर हो जाएगा, इस तरह से हम लोग, nodal analysis को solve करते हैं, लेकिन जरा सा समझेंगे, और कुछ बातों को, इसी circuit में, इसी circuit में, ठीक है, अगर, battery की polarity बदल देती, suppose that, ऐसा कर देता, पहले उपर में plus था, अब उपर में minus कर देता, और इसको plus कर देता, उपर negative हो जाता, नीचे positive हो जाता, ऐसे कर देता, क्या तब हम लोग इसको ground कर पाते, इसको ground करे या इसको ground करे, समस्या आ गया, ठीक है, देखो answer क्या है, अब भी भी ये, जो बी है, ये 5 वोल्ट के negative terminal से connected है, in a similar way, ए जो है, ये 6 वोल्ट के negative terminal से connected है, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, या तो बी को ground कर दो, या ए को ground कर दो, किसी को भी ground कर दो, ठीक है, जिसको तुम्हारा इक्षा हो रहा है, माल लेते हैं हम लोग, बी को ही ground किये, ठीक है, तो जब equation लिखने बैठेंगे, तो वहाँ slightly सच change हो जाएगा, यानि KCL at node A लिखेंगे, तो KCL तो ठीक है, आपका I1 is equal to I2 plus I3 आएगा, I1 is equal to I2 plus I3, यहाँ पर कोई अंतर नहीं आएगा, ठीक है, आईवन का जब आप value लिखेंगे, तो 5 minus VA by 2 लिखेंगे, यह भी आपका सही है, आईवन में आपका कोई problem नहीं है, आईवन 5 वोल्ट से VA की ओर जाना, तो 5 minus VA divided by 2, यह सही है, इसमें कोई problem नहीं है, I2 जब आप लिखने जाएगा, ठीक है, तो I2 चुकि आप यहां कहां से flow रहा है, VA से battery के negative terminal पे flow हुआ है, negative terminal पे, battery का यह current कहां flow हुआ है, negative terminal पे, that's why इस region की वज़े से, यहां पर जब लिखोगे तो VA minus 6 लिखना था, तो यहां 6 नहीं लिखके, minus of 6 लिखने देंगे, ऐसे, बस, इतना ही फरकाएगा, ध्यां दिये, I2 का आप क्या लिखोगे, VA minus 6 by 3 होना चाहीए था, तो VA minus, फिर bracket में क्या लिखेंगे, minus of 6, तो यह minus, यह minus कितना हो जाएगा, plus हो जाएगा, minus minus है, plus, तो यह actually equation कितना हो जाएगा, VA plus 6 by 3 हो जाएगा, ठीक है, यह equation कितना हो जाएगा, VA plus 6 by 3 हो जाएगा, ठीक है, बाकी equations वह इसे रहेंगे, VA by 4 इदर है, और यह 5 minus VA by 2 है, अब आप इस equation को, इस equation को आप solve कर लो, ठीक है, जैसे हमी solve किये थे, वह इसे इन VA का value निकलेगा, फिर आप 2 ohm, 3 ohm, सब के cross निकाल सकते हो, बस इस equation को solve करेगा है, ठीक है, जो भी value आएगा, VA का, तो जब आप 2 ohm के cross निकालने जाओगे, तो आप 5 minus VA by 2, जो भी VA का value आएगा डाल देना, जैसे बात है, आप तो यहाँ change होगी, आप VA plus 6 होगा, तो 54 बटा, तेरा नहीं आएगा, कुछ अलागा आएगा, ठीक है, जो भी आएगा, आप यहाँ डाल देना, जब आप 3 ohm का निकालने जाओगे, तो आप क्या लिखोगे, VA minus 6 by 3, तो आप लिखाओगे ने, क्या लिखोगे, VA plus 6 by 3, तो यहाँ VA plus हो जाएगा, 6 by 3, जो भी VA का value calculate करके आएगा, उसको यहाँ डाल देना, उस तरह से आप जब 4 ohm के cross निकालने जाओगे, आए 3 का value, तो VA by 4, जो भी VA का value अगा डाल देना, तो इस तरह से आप solve करोगे, ठीक है, इसमें एक problem जो है, हम current source का लेकर बताते हैं, ठीक है, एक problem current source के लिए, ठीक है, चलो, तो अगर हमारा current source आजाए, तब किस तरह से tackle करेंगे, current source आजाए, तो नोडल लगाने में और मज़ा आता है, काफी आसानी से solve हो जाता है, current source के case में, ठीक है, काफी आसानी से solve हो जाएगा, ठीक, जैसे कि, हम लोग एक example लेते हैं, circuit ऐसा है, कुछ है, current source आगया, ठीक है, ये 2 ohm है, ये 3 ohm है, ये 4 ohm है, ये माल लेते हैं, 3 ampere है, ये कुछ 5 volt है, design circuit का पहले जैसा है ये, बस यहाँ एक current source आगया है, अब कैसे solve करेंगे, इन में आपको current बताना है, तो पहले जैसा ही, उन जंक्सन, उन नोड को चुनेंगे, जो जंक्सन है, ये आपका जंक्सन है, ठीक है, इसका एक नाम दे दिये, ए, इसका potential लिख लिए, भी ये, ठीक है, ये वाला जो जंक्सन है, ये बैटरी के negative terminal से जुड़ा हुआ है, इसको ground कर देंगे, बी नाम दे दिये, वी बी का value जिरो हो गया, simple, अब यहां से current दोड़ाएंगे, I, या I1 ले लो, ठीक है, ये I1 यहां आएगा, ठीक है, अब, logically यहां दो रास्ते हैं उसके पास, इधर जाने के लिए 4 ohm की और, एक 3 ohm की और, ठीक है, लेकिन, ये जब I1 इधर से आ रहा है, इधर से I1 दोड़ के आ रहा है, इधर से 3 ampere दोड़ के आ रहा है, ये I1 इधर कभी घूसेगा नहीं, वारना, यहां पर net current का value केतना हो जाएगा, इधर ये घूसा, तो net current का value 3 minus I1 हो जाएगा, या I1 minus 3 हो जाएगा, इससे इस current source का current का magnitude डाउन हो जाएगा, जो कि violation है basic circuit लॉक हा, ठीक है, बतब ये ऐसा नियम का, बतब किसी current source का, आप source का ही current के magnitude को change नहीं कर सकते, तो बतब 3 ampere है तो आप ऐसा नहीं कुछ कर सकते हैं, कि ये 3 ampere से ही घड़ जाए, ये allow नहीं है, ठीक है, तो इस वज़ा से ये I1 जब इधर से आएगा, तो ये इधर नहीं जाएगा, ये इधर आएगा, I1, उसी तरह से ये 3 ampere जो है, ये आएगा और ये भी इधर, हम लोग को इस तरफ चला जाएगा, इधर नहीं जाएगा, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, I1 प्लस 3, ऐसे लिखेंगे, ठीक है, आया बास समद्ध में, तो ये I1 प्लस जो 3 है, ये जो आपका आ रहा है, इधर तो 3 एंपियर है, इधर चे तो 3 एंपियर है, इसको आप एक अन्नोन I2 माल लीजिए, हम पहले ही बोलें, करेंट में अन्नोन बढ़ाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और आप अप लिख लीजिए, एट नोड ए, यहाँ केसील लगा जीजिए, लिए I1 पलस 3 को हम किस से रिप्लेस कर दिये, I2 से रिप्लेस कर दिये, ताकि confusion ना हो, ठीक है, तो हम लोग ये वाला outgoing current हो गया, outgoing current मेरा कितना हो गया, I2 हो गया, ठीक है, अब हम लोग change करेंगे, तो यहाँ पर ये जो I1 है, यह 5 वोल्ट से इस VA की और जा रहा है, ठीक है, तो मेरा 5 minus VA हो जाएगा, divide by resistance कितना है, 2, जब current source रहता है, तो उसके current को change नहीं करते हैं, I, G, T, जी लिख देते हैं, जैसे voltage source में potential difference जब लिख देते हैं, तो voltage का कुद ही लिख देते हैं, वहाँ voltage drop जब लिख रहते हैं, तो voltage source का voltage drop, battery का potential ही होता है, उसके current source का अगर लिखने जाएंगे, तो जो current का magnitude है, वही लिख देंगे, तो 3A को यहाँ change नहीं करेंगे, 3 का 3A, G, T, जी रहा जायाएगा, फिर I2 के लिए कितना हो जायाएगा, तो यह VA से ground potential की रहर जायाएगा, तो यह higher potential पे होगा, यह lower पे होगा, तो VA minus 0, VA minus 0, by कितना हो गया resistance, 3, अब यहाँ से VA को आप निकाल लो, ठीक है, तो आपका 5 minus VA plus, यह हो गया 3 दूनी 6, इसको आप पूरे को 3 से गुणे कर दो, यह वाला, और यह हो जायाएगा आपका 2 VA, solve कर लोगे, तो यह हो गया आपका 15 minus 3 VA plus 18 is equal to 2 VA, यह minus 3 VA उदर जायाएगा, तो plus 3 VA हो जायाएगा, 3 VA और 2 VA, कितना हो जायाएगा, 5 VA, ठीक है, यह 15, 15, 30, ठीक है, और 2, 32, ठीक है, तो VA का वैलू आपका कितना आया, 33 by 5 वोल्ट आगे, सिंपल है, अब आप जिसमें करेंट पूछेगा, माल लेते 2 ओम में पूछा, तो 2 ओम में करेंट कौन से है, I1 है, और I1 का वैलू कितना लिखो, 5 minus VA by 2, 5 minus VA by 2, VA का जो वैलू आ रहा है, 33 by 5 यहां डाल दो, solve कर लो, answer आ जाएगा, तुमसे 3 ओम में पूछ दिया, 3 ओम में, तो I2 है, और I2 का वैलू कितना लिखे हो, I2 का वैलू VA minus 0 by 2 3, तो VA minus 0 by 2 3, VA का वैलू जो भी है, 33 by 5 यहां डाल दो, solve कर लो, हो जाएगा, तुमसे 4 ओम में पूछ दिया, भाई 4 ओम में पूछ दिया, तो solve करने क्या जरूरत है, 4 ओम में current तो 3 ampere flow कर रहा है, देख लो, यही current flow कर रहा है, तो इसका सीधे 3 ampere answer लिख दोगे, answer हो गया, ऐसा भी question कई बार पूछ लेता है, ठीक है, तो this is your current source problem, कुछ और problem लोग, जब MCQs देखेंगे, तो उसमें हम, जैसा भी रहेगा, और problem को tackle कर लेंगे, ठीक है, तो आप लोग से फिर request है, जो लोग नए है, चैनल को subscribe कीजिए, ठीक है, और जाजादा share कीजिए, ठीक है, यह आपका अपना YouTube channel है, अध्यन्द effort, आप लोग अच्छे से तयारी कीजिए, तिल देन, ठैंक्यू, वेरी मच्च,